हाय गाइस, इस वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि Hashmap में क्या क्या फंक्शन होते हैं और क्या इस फंक्शन में हमें अचीव करना है, इस कोड के अंदर हमें क्या अचीव करना है। ठीक है, ज़रा सुनिएगा ध्यान से। तो हम ये ऑलरेडी जानते हैं, एक फंक्शन होता है पुट, एक फंक्शन होता है गेट, एक फंक्शन होता है कंटेन्स की, रिमूव और की सेट, ऑफ कोर्स साइज। ठीक है, और Hashmap के अंदर एसेंस क्या होता है? एसेंस ये होता है कि एक टेबल है जिसमें कीज़ हैं और वैल्यूज़ हैं। जैसे इंडिया के सामने वन थर्टी फाइव पड़ा है, चाइना के सामने टू हंड्रेड पड़ा है, पाकिस्तान के सामने एट्टी पड़ा है, ऐसे टेबल फॉर्म होता है। ठीक है, अब पुट कैसे बिहेव करता है, की पहले से एग्जिस्ट करती है या नहीं करती उस पर डिपेंड करता है। जैसे आपने पुट किया इंडिया कॉमा वन फोर्टी, पहले से पड़ा है तो वो अपडेट कर देगा। अगर पहले से नहीं पड़ा है, जैसे आपने डाला नाइजीरिया कॉमा फिफ्टी, तो वो इंसर्ट कर देगा। ठीक है, इंसर्ट। गेट में क्या होता है, पहले से चीज़ पड़ी है, आप की देते हो, वैल्यू आपको रिटर्न करता है कि आपने गेट किया चाइना को तो सामने वाला टू हंड्रेड आपको ला देगा वैल्यू, नहीं पड़ा तो आपको नल देता है। कंटेन्स की की पड़ी है तो ट्रू देता है, वरना फॉल्स देता है। रिमूव, चीज़ पड़ी है तो रिमूव करके आपको वैल्यू दे देता है, वरना आपको नल देता है। रिमूव में भी इन तीनों में ही की जाती है इनपुट में। ठीक है, ये दोनों वैल्यू रिटर्न करते हैं, ये ट्रू फॉल्स रिटर्न करता है। की सेट आपको सारी कीज़ निकाल के दे देता है, एक एरे लिस्ट ऑफ कीज़ दे देता है। साइज में आपको पता लग जाता है कलेक्शन में कितनी कीज़ हैं टोटल, ये आपको करना होता है। अब अमेजिंग बात यह है कि आपको गेट कंटेन्स की, रिमूव, पुट, ये सारे कांस्टेंट टाइम कॉम्प्लेक्सिटी में लिखने हैं, साइज भी। आ, इसके लिए अब क्या पीछे मैथ चलता है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा कि कैसे ये इन सारे फंक्शंस को ओ वन में अचीव कर लेता है। ठीक है, तो हमें जिन फंक्शंस के बारे में सोचना है वो है पुट की, put, get, contains key, remove, size और की सेट। हमें इन सारे फंक्शनों के बारे में विचार करना है। ठीक है, जाके इनका एक बार सिंटैक्स दिखाते हैं। तो पुट के अंदर की और वैल्यू दोनों आती हैं, गेट में सिर्फ की आती है, वैल्यू रिटर्न करनी होती है। कंटेन्स की में की आती है, ट्रू फॉल्स बताते हैं। रिमूव में की आती है, वैल्यू रिटर्न करते हैं, और key set array list of keys return करता है, और साइज। ठीक है, ये के और वी क्या है, ये जेनरिक्स की सपोर्ट है, इसके बारे में अभी बात करेंगे। ठीक है, तो जनरली क्या होता है, Hashmap कैसे इंप्लीमेंट होता है, वो एक एरे ले लेता है। एरे किस चीज़ का, एरे लिंक लिस्टों का। ठीक है, ये लिंक लिस्टों का एरे है, यहाँ पर एक लिस्ट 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 है।
तो जैसे कि मैं शुरुआत में भरा हुआ स्ट्रक्चर दिखा देता हूँ कि यहाँ पर एक नोड पड़ा होगा इंडिया 200 वाला, उसमें की भी होगी वैल्यू भी होगी। पाकिस्तान 80 यहाँ पड़ा होगा, लेट से चाइना 200 यहाँ पड़ा है, लेट से यूएस 5, यूके 10, कनाडा 1 यहाँ पड़े हैं, ठीक है। लेट से नाइजीरिया 3, स्वीडन 4 यहाँ पड़े हैं। तो ये ऐसा कुछ कैसा बन गया, ये ये बन गया कुछ एरे ऑफ, ये एरे है ऑफ लिंक लिस्ट, इनको बकेट्स बुलाते हैं, ठीक है। तो उनका सर सीन क्या है, ये ऐसा क्यों बना लिया आपने? मैं कहता हूँ कि ऐसा करने की वजह से मैं इनको ओ वन में अचीव कर पाऊँगा। अब मैं थ्योरेटिकली आपको पुट ऑपरेशन समझाने वाला हूँ, ध्यान से समझिएगा। जब आप कहते हैं ना पुट, ऐसा बुलाते हैं, आप कैसे कॉल करते हैं इसको? मैप डॉट पुट ऐसा बुलाते हो, और आपने पास कर दिया लेट से यू के कॉमा फिफ्टीन, पहले से की पड़ी है, तो देखो वो करता क्या है। सबसे पहले उसके पास एक फंक्शन होता है जिसका नाम होता है हैश फंक्शन, उसमें की को डालते हैं, यूके डालेगा और वो उसका इंडेक्स बता देगी, बकेट इंडेक्स, ये जीरो इंडेक्स है, ये वन इंडेक्स है, ये टू है, ये थ्री है, वो टू बता देगा। समहाउ ये फंक्शन, ये फंक्शन ऐसा होता है कि इसमें की डालो, ये बता देता है ये किसमें, किस बकेट में पड़ा होगा या ये किस बकेट में जाना चाहिए। पड़ा है तो बता देगा किस बकेट में पड़ा है, नहीं कैसे बताएगा वो बाद में देखेंगे। पड़ा है तो बता देगा किस बकेट में पड़ा है ये, और नहीं पड़ा तो बता देगा किस बकेट में इसको जाना चाहिए, ठीक है। तो हैश फंक्शन का काम क्या है, उसमें की जाएगी वो बकेट बता देगा, तो हमें बकेट पता लग गई। अब मैं यूके को सिर्फ इन तीन कीज से कंपेयर करूंगा, मैं बाकियों से कंपेयर नहीं करूंगा, मैं सिर्फ इन तीन से कंपेयर करूंगा। क्या तुम यूके हो, क्या तुम यूके हो, क्या तुम यूके हो। कहीं यूके मिल गया तो मैं उसकी वैल्यू को जाके फिफ्टीन कर दूंगा, नहीं मिला तो इसी बकेट में लास्ट में ऐड कर दूंगा। क्या आपको पुट का ऑपरेशन समझ में आया? मैं स्टेप बाय स्टेप पुट के ऑपरेशन के बारे में बात करता हूँ। सबसे पहले पुट के अंदर हैश फंक्शन चलाइए, स्टेप नंबर एक, हैश फंक्शन चलाइए, आपको बकेट पता लग जाएगी किस बकेट में या तो पड़ा होगा या इंसर्ट करना है। फिर उस बकेट में लूप लगाइए, लूप इन बकेट, मिल गया तो वैल्यू अपडेट कर दें, नहीं मिला तो इंसर्ट कर दें। लेकिन इसमें कमाल की बात क्या है, इसमें कमाल की बात यह है कि हैश फंक्शन चलाने के बाद आप बाकी लोगों से कंपेयर नहीं करोगे, सिर्फ अपनी बकेट में कंपेयर करोगे। तो मैं पुट की कंप्लेक्सिटी एक बार एनालाइज करता हूँ। Let us say small n represents the total number of elements, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। Capital N represents the number of buckets, lambda represents n by capital N. सोच के देखिए ये लैम्डा क्या है, स्मॉल एन है total number of elements, capital N है नंबर ऑफ बकेट्स, तो लैम्डा क्या हुआ जो small n by capital N है, average number of elements per bucket, इसे लोडिंग फैक्टर भी कहते हैं। Loading factor, average elements per bucket, that is what it represents, lambda. मेरा ऐसा कहना है कि पुट की कॉम्प्लेक्सिटी ना ओ लैम्डा है। सोचिए देखिए क्यों, वो सिर्फ अपनी बकेट के एलिमेंट से कंपेयर हुआ है। हैश फंक्शन तो कांस्टेंट होता है, वो ओ वन में बता देता है कि ये वाली की इस बकेट में पड़ी होगी, ठीक है। उसके बाद सिर्फ आपने अपनी बकेट में ही तो लूप लगाया, उन्हीं से तो कंपेयर किया, तो आपकी कॉम्प्लेक्सिटी है लैम्डा। लैम्डा क्या था? Average number of elements per bucket, ठीक है। और एक और खास बात बताता हूँ, लैम्डा एक कांस्टेंट से नीचे रहता है। लैम्डा हमेशा एक वैल्यू होती है, थ्रेशोल्ड वैल्यू, उससे नीचे ही रहता है। वो वैल्यू दो भी हो सकती है, चार भी, एक कांस्टेंट वैल्यू है। Let us say that constant value is k, called the threshold value. Lambda हमेशा उससे नीचे रहता है। कैसे नीचे रहता है वो बाद में बात करेंगे, ठीक है। अभी के लिए मान लो कि लैम्डा हमेशा के से नीचे है। और ये आपके फैक्ट्स थे कौन से, कि आपकी कॉम्प्लेक्सिटी कितनी होगी, आपकी कॉम्प्लेक्सिटी ओ लैम्डा होगी, where lambda is equal to n by n, and lambda is going to be a constant, is always going to be less than equal to k, a constant value. तो आपकी कॉम्प्लेक्सिटी ओ लैम्डा है और लैम्डा के से नीचे है, तो आपकी कॉम्प्लेक्सिटी कांस्टेंट है। कैसे उसको कांस्टेंट से नीचे रखेंगे उसके बारे में बाद में बात करेंगे। आई होप आपको पुट इतना तो समझ में आ गया होगा। अब गेट कंटेन्स की और रिमूव की बात करता हूँ, तीनों बहुत सिंपल है। कंटेन्स की की बात करता हूँ। कंटेन्स की में आपने पास किया जैसे स्वीडन, सबसे पहले स्वीडन को हैश फंक्शन में डालें, वो उसको आपकी बकेट बता देगा कि स्वीडन तो होगा तो उस बकेट में होगा। फिर उस बकेट में लूप लगाएँ, अगर उस बकेट में मिल गया तो ट्रू, नहीं मिला तो फॉल्स, ठीक है, एज सिंपल एज दैट। सबसे कंपेयर नहीं करना, सिर्फ अपनी बकेट में कंपेयर करना है। गेट के लिए बहुत ही सिमिलर, स्वीडन या कोई भी आपको पास किया जाता है, लेटेस्ट से आपको पास किया जाता है कनाडा, तो आप कनाडा को डालते हैं हैश फंक्शन में, आपको बकेट बता देता, उस बकेट में आप जाके ढूंढ लेते, अगर कनाडा मिल गया तो उसकी वैल्यू निकाल के दे दो, वरना नल दे दो। रिमूव में क्या करते, उस बकेट में जाओ रिमूव कर दो, सबसे पहले हैश फंक्शन चलाओ, बकेट मिलेगी, उस बकेट में जाओ रिमूव कर दो, वरना उसकी वैल्यू दे दो, वैल्यू दे के रिमूव कर दो, नहीं मिला तो नल दे दो, ठीक है। साइज में small n is your size, small n is your size जो आप एक वेरिएबल में स्टोर करके रख सकते हो। की सेट बनाने के लिए सारी बकेटों में लूप लगाओ, ऐड करके दे दो। So that is what the code is, majorly that is what the code is. मेरे हिसाब से इस कोड के अंदर सिर्फ एक चीज़ रह गई है, वो एक चीज़ क्या है कि कैसे आप पुट करते हुए लैम्डा को के से नीचे कैसे रख लोगे। तो इसमें एक एक्टिविटी होती है जिसे बुलाते हैं रीहैशिंग। अब ध्यान सुनना, after every put, after every put, put के बाद या तो अपडेट होगा या तो इंसर्ट होगा, ठीक है। अपडेट हो रहा है तो लैम्डा बदलेगा नहीं, क्यों नहीं बदलेगा, ना स्मॉल एन बदला ना कैपिटल एन बदला। इंसर्ट हो रहा है तो स्मॉल एन बढ़ गया। ध्यान सुनो, अगर पुट के टाइम पर इंसर्ट हो रहा है तो स्मॉल एन बढ़ गया, नंबर ऑफ एलिमेंट्स बढ़ गए, तो आपका लैम्डा ग्रो करेगा। आप तुरंत चेक करिए क्या लैम्डा के को क्रॉस तो नहीं कर गया है। अगर लैम्डा के को क्रॉस कर गया है ना, एक एक्टिविटी होगी जिसे कहते हैं रीहैशिंग। रीहैशिंग का मतलब क्या होता है? रीहैशिंग का मतलब ये होता है, ध्यान से देखिएगा, रीहैशिंग एक्टिविटी समझो, ये पुट के अंदर कभी कभी कॉल होती है। जैसे आपका शुरुआत में था ऐसा Hashmap, यहाँ थे दो बंदे, यहाँ था एक बंदा, यहाँ थे तीन बंदे, यहाँ थे दो बंदे, ठीक है। तो आपका let us say k is capital two, कि लैम्डा को हमेशा कैपिटल टू नहीं मतलब के इज टू, लैम्डा को हमेशा लेस देन इक्वल टू के रखना है। इस टाइम पर आपका स्मॉल एन कितना है आठ, कैपिटल एन कितना है चार, लैम्डा आपका इस टाइम पर एग्जैक्टली टू ही है, मानते हैं बात, और के भी टू है, लैम्डा को लेस देन इक्वल टू के रखना है। मान लो मैंने एक इंसर्ट किया, उस इंसर्ट की वजह से ये यहाँ पर एक इंसर्शन हो गई, स्मॉल एन कितना हो गया nine, capital N four, lambda two point two five हो जाएगा, ठीक है ना। ऐसा सिचुएशन था, हमने एक इंसर्ट किया, थोड़ा सफाई से लिखता हूँ यार, मैं थोड़ा गंदगी मचा रहा हूँ, यहाँ ऊपर लिख देता हूँ आपका थ्रेशोल्ड है k which is equal to two, इससे ऊपर रीहैशिंग होगी, ठीक है। इस टाइम पर N is eight, capital N is four, lambda is two which is less than equal to k, तो कुछ नहीं करना। एक इंसर्ट किया, इंसर्ट होने की वजह से, मतलब पुट किया था हमने, पुट होने की वजह से इंसर्ट हुआ, लेटर से वो पहली बकेट में इंसर्ट हुआ, कहीं भी इंसर्ट हो जाता, लेटर से पहली बकेट में हो गया। अब एन कितना हो गया, स्मॉल एन कितना हो गया nine, capital N four, lambda two point two five which is greater than k. तो अब ग्रेटर देन के है तो क्या करना पड़ेगा पुट के अंदर, रीहैशिंग, रीहैशिंग करनी होगी। रीहैशिंग करनी होगी मतलब, मतलब एक नया एरे बनाया जाएगा लिंक लिस्टों का, उसमें वो आठ साइज का होगा, अगर ये चार का था तो वो आठ से दुगना होगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है। तो अब आपका एन है नाइन, नया बनाया हमने एरे, एन है नाइन, कैपिटल एन है एट, लैम्डा आपका nine by eight, one point something something हो गया, which is again less than equal to k. और इन सारी बकेट्स, इन सारे नोड्स को इस नए वाले के अंदर डाल दिया जाएगा कहीं कहीं पर। तो हो सकता है ये ए बी सी डी थे, अब वो कहीं कहीं पर आएँगे, दोबारा से हर एक के ऊपर लूप लगा के पुट कॉल किया जाएगा। ये बात समझ रहे हैं आप? हर एक के ऊपर पुराने वाले में लूप लगाकर कि नया एरे बनाया, उसमें नई बकेट्स हैं, पुराने वाले पे लूप लगाकर हर एक के ऊपर पुट कॉल किया जाएगा, जिससे ये अलग अलग जगह पर फिर चले जाएँगे। हो सकता है ए और डी साथ रहने लगे, ऐसा हो सकता है। हो सकता है बी यहाँ चला जाए, हो सकता है ई एफ यहाँ चले जाएँ, तो वो अब अलग अलग जगह बिखर जाएँगे, अब सारे को यूज़ कर लेंगे। लेकिन अच्छी बात यह है एवरेज नंबर ऑफ एलिमेंट्स फिर से के से छोटा हो गया है, इसकी वजह से पुट, अब ध्यान सोचिए, put get, put get, remove और कंटेन्स की, सबकी कम्प्लेक्सिटी ओ लैम्डा ही है। सारे के सारे सबसे पहले क्या करते हैं, की को किसमें डालते हैं, हैश फंक्शन में। हैश फंक्शन में बकेट आती है, सिर्फ अपनी बकेट में कंपेयर करते हैं, लूप तो अपनी बकेट में ही चलाते हैं, तो सबकी कम्प्लेक्सिटी ओ लैम्डा है। अगर लैम्डा हमेशा के से नीचे रहेगा तो ये सारी की सारी कम्प्लेक्सिटी हमेशा के से नीचे ही रहेगी। और जैसे ही हम लैम्डा को कंट्रोल कैसे करते हैं, पुट के अंदर जैसी कम्प्लेक्स, जैसे ही लैम्डा बढ़ने लगता है, के से बियॉन्ड जाता है, तो रीहैशिंग कर देते हैं। तो वंस इन अ वाइल एक कॉस्टली ऑपरेशन करके हमारे मेजॉरिटी पुट गेट रिमूव और कंटेन्स की ओ लैम्डा ओ कांस्टेंट में चलेंगे, ठीक है। आई होप आपको ये बात समझ में आई होगी।
ठीक है, बाकी अब क्या करते हैं, कोड लिखते जाएंगे और फिर दोबारा समझेंगे। तो हमारे लिए क्या कर रखा है, थोड़े जेनरिक समझते हैं। ये सबसे पहले क्या है, Hashmap में एंगल ब्रैकेट्स में के और वी लिखा हुआ है। मैं आपको क्वेश्चन वीडियो के अंदर ही सारा सोल्यूशन समझाने वाला हूँ। सोल्यूशन वीडियो में भी आपको यही वीडियो मिलने वाली है। आप पहले इस वीडियो को देखिएगा, जैसा मैं समझाऊँ वैसा इसका कोड किया जाएगा। तो आपको मिला क्या क्या है ज़रा देखते हैं। ये Hashmap है, मेन को तो बंद कर दीजिए। ये Hashmap है। Hashmap के अंदर के और वी पास किया है, जेनरिक का सपोर्ट दिया है, क्योंकि Hashmap तो किसी भी चीज़ का किसी के साथ भी बन सकता है। इंटीजर बुलियन का भी बन सकता है, बुलियन इंटीजर का भी बन सकता है, स्ट्रिंग बुलियन, स्ट्रिंग इंटीजर। तो हमने बोल दिया के कॉमा वी, इसे जेनरिक सपोर्ट बोलते हैं कि हम डिफाइन करेंगे कैसी की कैसी होगी और वैल्यू कैसा होगा। फिर मैंने बनाया एक एच एम का नोड, Hashmap का नोड, उसमें के की और वी वैल्यू, उसमें दो चीज़ें होंगी, की और वैल्यू स्टोर कर लिया। पेयर है बेसिकली एक, ठीक है। साइज स्मॉल एन, ये देखिए ध्यान से, लिंक लिस्ट है एच एम नोड्स की। उस लिंक लिस्ट के अंदर हर जगह डेटा के रूप में एच एम नोड पड़ा होगा, मतलब की वैल्यू पड़ी होगी। ऑफकोर्स लिंक लिस्ट है तो नेक्स्ट भी पड़ा होगा, ठीक है, लेकिन डेटा है उसके अंदर जो डेटा के फॉर्म में पड़ा होगा वो हमारा की वैल्यू पड़ा होगा। लिंक लिस्टों का एरे है बकेट्स, ठीक है। कंस्ट्रक्टर में इनिट किया बकेट्स को, मतलब ये एरे को न्यू कर लिया चार साइज के साथ, चार साइज की एरे बना लिया और लूप लगाकर हर जगह बकेट को न्यू कर लिया। ये इतना कोड कर रखा है मैंने। मैं इस कोड को समझाने की कोशिश करना चाहता हूँ आपको कि जब आप नया Hashmap बनाते हैं तो क्या हो रहा है। नया Hashmap बनाते हैं तो इतने कोड को एक बार आपके लिए एनालाइज कर दूँ, फिर हम पुट वगैरह करने की कोशिश करेंगे। ये आपको मिला मिलाया कोड है जिसको मैं हम एनालाइज कर रहे हैं, ठीक है। देखिए साइज Hashmap के total number of elements small N है बेसिकली। लिंक लिस्टों का एरे जिसमें मैंने इनिट बकेट्स को फोर पास किया है, तो ये बकेट्स का एरे, ये बकेट्स का एरे यहाँ पर चार साइज का लिंक लिस्ट का एरे बन गया। लेकिन चारों स्पॉट पर अभी लिंक लिस्ट नल पड़ी है। फिर लूप घुमाया और हर जगह न्यू लिंक लिस्ट डाल दी, मतलब अब नल नहीं पड़ा, अब यहाँ पर एक खाली लिंक लिस्ट पड़ी है। उस लिंक लिस्ट में एलिमेंट कोई नहीं है, लेकिन खाली लिंक लिस्ट है। लिंक लिस्ट का नहीं होना और एक खाली लिंक लिस्ट का होना अलग अलग बातें होती हैं। अब ऐसा है कि ये लिंक लिस्ट में कुछ है नहीं, लेकिन पहले तो लिंक लिस्ट ही नहीं थी, ठीक है। तो बकेट्स का एरे था ना, बकेट्स के एरे को न्यू किया तो एरे तो बन गया, लेकिन चारों जगह लिंक लिस्ट नल पड़ी है। अब हमने क्या किया, लूप लगाकर चारों जगह खाली लिंक लिस्ट डाल दी, चारों जगह खाली लिंक लिस्ट हैं। तो मैं ऐसे एरो से दिखा देता हूँ, डेटा कुछ नहीं पड़ा उनमें भी, जीरो साइज है हर लिंक लिस्ट का, बाय डिफॉल्ट आपका साइज जीरो है। That is what the initial state is. अब हम पुट लिखने की कोशिश करेंगे, पुट के कोड पे फोकस करते हैं। पुट में मैंने आपको की और वैल्यू पास कर रखा है, ठीक है, की और वैल्यू आपको पास्ड है पुट के अंदर। तो आपने जिसे पास किया इंडिया कॉमा टू हंड्रेड, मैंने क्या बताया था, पहला स्टेप क्या होगा, एक हैश फंक्शन नाम का फंक्शन होगा, उसमें इस की को डालेंगे, बाहर आएगा बकेट इंडेक्स।
फिर उस बकेट में ढूंढेंगे, उस बकेट में, उस लिंक लिस्ट में जाके ढूंढेंगे क्या इंडिया पहले से पड़ा है। पड़ा होगा तो उस स्पॉट पे जाके वैल्यू बदल देंगे, नहीं पड़ा होगा तो लास्ट में जाके ऐड कर देंगे। ठीक है, देखिएगा पहला ही काम पुट में मैं क्या करूंगा, मैं बकेट इंडेक्स मंगाऊंगा, get bucket index, get bucket, या फंक्शन नाम क्या था, हैश फंक्शन। मैं हैश फंक्शन कॉल करूंगा, उसको की पास करूंगा, हैश फंक्शन मुझे क्या देगा, बकेट इंडेक्स देगा। फिर देखा डेटा इंडेक्स, ध्यान से देखिएगा डेटा इंडेक्स, इसमें क्या कर रहा हूं, get index within bucket, within bucket, इसमें मैं क्या पास कर रहा हूं, की और बकेट इंडेक्स, दो चीजें पास कर रहा हूं। पहले बार मैं क्या पास करता हूं, की, की बताती है किस बकेट में जाएं। फिर दूसरा फंक्शन क्या है, get find within bucket, find within bucket, या नाम ठीक था वो, गेट इंडेक्स विद इन बकेट। तो उस बकेट के सारे बंदों के साथ कंपेयर करेंगे और देखेंगे मिला कि नहीं मिला। अगर नहीं मिलेगा तो वहां से माइनस वन आएगा, मिल गया तो उस बकेट का इंडेक्स आ जाएगा। तो पहले हम ये लिखते हैं, हैश फंक्शन लिखते हैं। अभी तक हैश फंक्शन का इंटरनल मैंने आपको समझाया नहीं था, हैश फंक्शन इंटरनल नहीं समझाया था, तो अब देख लेते हैं क्या है इसका इंटरनल। बेटा हैश फंक्शन के अंदर अंदर बताया नहीं कि वो कैसे की से निकाल लेता है। तो java में ना हैश कोड नाम की एक चीज़ लिखी हुई होती है, हर चीज़ के ऊपर अवेलेबल होती है, हर इंटीजर इंटीजर सबके ऊपर हैश कोड नाम की चीज़ अवेलेबल होती है। हमें लिखने की, हमें सोचने की जरूरत भी नहीं है वो क्या होता है। तो मैं ऐसे लिखूंगा, देखिएगा ध्यान से देखिएगा, उसकी डिटेल्स हम इग्नोर करेंगे, उसकी डिटेल्स हम एब्स्ट्रैक्शन मानेंगे कि वो मिल जाएगा। ये हैश कोड नाम की चीज़ हर की, हर इंटीजर, स्ट्रिंग सबके ऊपर अवेलेबल होती है। मैंने की के ऊपर हैश कोड चलाया, मुझे एक इंटीजर मिल गया। ये प्लस माइनस नेगेटिव पॉजिटिव कुछ भी हो सकता है, बहुत बड़ा नंबर छोटा नंबर कुछ भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन हमारा बकेट इंडेक्स तो भैया जीरो से लेकर फोर के, फोर से भी छोटा होना चाहिए, जीरो वन टू थ्री ही हो सकता है। तो अब हम क्या करेंगे, इस हैश कोड को एब्सोल्यूट ले लेंगे, एब्सोल्यूट हैश कोड, कि भैया नेगेटिव हुआ तो नेगेटिव से तो काम नहीं बनेगा। और फिर देखो ध्यान से मैं क्या कर रहा हूँ, या इनफैक्ट एक ही लाइन में लिख देता हूँ ध्यान से। हैश कोड तो हमें मिल गया, हैश फंक्शन बहुत सिंपल है, return math dot absolute of hash code modulus buckets dot length. अभी अभी आपने हैश फंक्शन समझा है, जिसकी बहुत डिटेल्स नहीं बताई, जिसमें एक बहुत मेजर पार्ट तो java नहीं करके दे दिया। तो ये हैश फंक्शन, ये मैजिकल फंक्शन कैसे हमें की से बकेट इंडेक्स निकाल के देता है। की के पास हैश कोड नाम की चीज़ होती है, ये उस पर हैश कोड कॉल करता है। लेकिन हैश कोड तो एक इंटीजर रिटर्न कर रहा है जो पॉजिटिव नेगेटिव बड़ा छोटा कैसा भी हो सकता है। हमें तो भैया जीरो वन टू थ्री ही चलेगा, तो हम उसका एब्सोल्यूट लेते हैं ताकि वो पॉजिटिव हो जाए, और मॉडलस कर देते हैं बकेट्स डॉट लेंथ के साथ ताकि इन चारों में से कोई एक मिले, ठीक है। तो इसकी इससे ज़्यादा डिटेल हमें जानने की जरूरत नहीं है। किसकी, हैश फंक्शन की। यह हैश फंक्शन इंटरनली कैसे चलता है, हैश फंक्शन अपना सारा काम तो हैश कोड से करा रहा है। हैश कोड कहाँ से मिलेगा, java में लिखा लिखाया पड़ा है, तो हैश कोड को कॉल करेंगे, वहाँ से अपने पास हैश कोड आएगा, उसका मॉडलस लेकर, उसका एब्सोल्यूट लेकर मॉडलस कर देंगे बकेट डॉट लेंथ के साथ, तो हमें पता लग जाएगा किस बकेट में जाना है। ठीक है, तो पहला काम हो गया हमारा पुट के अंदर, हमें ये पता लग गया किस बकेट में जाना है, हैश फंक्शन ने बता दिया। अब मैं ये फंक्शन लिखूंगा गेट इंडेक्स विद इन बकेट, कि इस बकेट के अंदर कौन है। तो इसमें दो चीज़ें आ रही हैं, के की और इंट बकेट इंडेक्स, किस बकेट में। ठीक है, तो मैं थोड़ी सी ना पहले से बना लेता हूँ। लेट अस से आप कुछ पुट मार चुके हैं और ऐसी बनी हुई है ताकि आप ज़्यादा समझ पाएँ। तो शुरुआत में ये मान लो कि हमने जब Hashmap को देखना स्टार्ट किया तब वो ऑलरेडी थोड़ा सा भरा हुआ था। ठीक है, यहाँ पर मान लीजिए पड़ा है India hundred, Pakistan forty, China two hundred, U S A ten, U K four, Sweden five, Nigeria ten, Canada twelve, मान लीजिए ऐसा ऐसा ये बना हुआ है। ठीक है, इसको मैं थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ। मान लीजिए ऐसा ऐसा शुरुआत में पड़ा था, अब आप पुट कर रहे हैं, मैं ऐसा एक केस लेता हूँ जिसमें अपडेट हो। मैंने बोला map dot put Sweden comma six. तो सबसे पहला स्टेप हमने क्या किया, हमारा पुट में लेकर आता हूँ आपके सामने। देखिएगा क्या किया हमने। सबसे पहले हैश फंक्शन, स्वीडन के ऊपर हैश फंक्शन चलाया। स्वीडन के लिए हैश फंक्शन ने निकाल के दे दिया। पहले वो हैश फंक्शन क्या करेगा, हैश कोड और फिर वो एब्सोल्यूट एब्सोल्यूट करके हमें बता देगा सेकंड में जाना है। वो हैश कोड हमेशा सेम वैल्यू देता है। तो जहाँ स्वीडन जब पुट हुआ था, पिछली बार पुट होते हुए अगर टू आया था तो इस बार भी पुट होते हुए हैश फंक्शन उसके लिए टू ही देने वाला है, तो उसने टू दे दिया। तो हमें सेकंड बकेट में जाना है। तो मैंने बकेट इंडेक्स भेजा गेट इंडेक्स विद इन बकेट को। तो इस लिंक लिस्ट में मैं लूप लगाऊंगा इस फंक्शन के अंदर, गेट इंडेक्स विद इन बकेट के अंदर, इसमें मैं लूप लगाऊंगा और देखूंगा स्वीडन कहाँ पड़ा है। तो मैं ये कोड लिखने जा रहा हूँ। देखिए क्या कर रहा हूँ, for hash map node, node in buckets of B I. Buckets क्या था, array. Buckets of B I कर दिया तो क्या मिल गया मेरे को, बी आई इंडेक्स पे पड़ी हुई लिंक लिस्ट, उसके अंदर लूप लगा रहा हूँ Hashmap नोड। अगर नोड की जो की है इक्वल हुई हमारी की के, इक्वल्स फंक्शन यूज करना पड़ेगा। एक फंक्शन तो हमने की के ऊपर हैश कोड यूज किया है, अब दूसरा फंक्शन यूज कर रहे हैं इक्वल्स। अगर नोड की की इक्वल है हमारी की के तो रिटर्न यही वाला index. Okay, int data index equal to zero, तो रिटर्न डी आई, इक्वल नहीं है तो डी आई को प्लस प्लस कर लो, ठीक है। अगर इस लूप के बाहर आए मतलब आपको नहीं मिला तो आप रिटर्न माइनस वन कर देना। ये माइनस वन बताएगा कि मुझे तो मिला नहीं भाई, जो भी आप कह रहे थे ना पुट करने के लिए वो मुझे मेरी बकेट में मिला नहीं, ठीक है। तो क्या किया हमने, उस बकेट में लूप लगाया, हर एक के साथ की मैच की, अगर मैच हो गई तो वो डी आई रिटर्न कर दिया, वो इंडेक्स रिटर्न कर दिया, वरना माइनस वन रिटर्न कर दिया, ठीक है। जैसे कि स्वीडन हमें मिल जाएगा, स्वीडन के लिए इंडेक्स आएगा, स्वीडन के लिए आपने पहले हैश फंक्शन में डाला, स्वीडन को हैश फंक्शन में डाला, यहाँ से इंडेक्स आया कि भाई सेकंड बकेट में मिलेगा। सेकंड बकेट के लिए हमने गेट इंडेक्स विद इन बकेट के अंदर सेकंड बकेट में भेजा, सेकंड इंडेक्स में लूप लगा के हमें पता लगा स्वीडन तो भैया टू इंडेक्स पे पड़ा है, तो डेटा इंडेक्स अपना टू आ गया। सेकंड बकेट का दूसरा आदमी स्वीडन है, ये आ गया। बी आई मतलब टू, डी आई मतलब टू, मतलब सेकंड का टू है, ठीक है। अब पुट के अंदर जाके देखते हैं, अगर डी आई माइनस वन आ जाता तो मतलब इंसर्ट करना होता, ये वो वाला केस तो है नहीं, इस बार तो मिल गया, वो मिल गया मतलब अपडेट करना होगा, या फिर मैं ऊपर करता हूँ, अगर D I non minus one आ जाए, नॉन माइनस वन आ जाए तो मतलब अपडेट का केस है, मतलब मिल गया। तो देखो मैं क्या कर रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। एच एम नोड मंगाया, कैसे, node equal to buckets of B I, कौन सी बकेट उठाई, बी आई वाली, डॉट गेट, उसका कौन सा वैल्यू उठाया, डी आई वाला, मुझे नोड मिल गया। और नोड की वैल्यू, नोड की ये थी ना इसके अंदर Hashmap नोड के अंदर की वैल्यू दो चीज़ें थी, नोड की वैल्यू मैंने किसके इक्वल कर दी, जो आपने वैल्यू लाए हो उसके इक्वल, ठीक है। अब एक ऐसा केस लेते हैं जो नहीं पड़ा होता, जैसे, जैसे हमने फिनलैंड तो कहीं डाल नहीं रखा। अगर कोई मुझे कहता map dot put Finland comma seven, ठीक है, फिनलैंड कॉमा सेवन, एक एलिमेंट कम कर देता हूँ मैं ऐसे ही, वो रीहैशिंग वाला केस बन जाएगा ना वरना। फिनलैंड कॉमा सेवन आपने बोला, फाइन। हमने फिनलैंड पे सबसे पहले हैश फंक्शन चलाया, उसके अंदर हैश कोड चला, फिर मॉडलस हुआ, लेटर से जवाब आया कि फर्स्ट बकेट में जाएगा फिनलैंड, ठीक है जी। Get index within bucket चलाया, हमने देखा फर्स्ट बकेट में कहीं पहले से फिनलैंड पड़ा तो नहीं है, उसे मिलेगा नहीं, वो लूप चलाएगा, ये गेट इंडेक्स विद इन बकेट वाला ये लूप चलाएगा, फर्स्ट बकेट के अंदर सिर्फ चाइना पड़ा है, उसे कभी भी मिलेगा ही नहीं, माइनस वन आएगा। माइनस वन आया तो अब देखो पुट क्या करेगा, वो बोलेगा भाई फर्स्ट बकेट में फिनलैंड होना चाहिए और वहाँ तो है नहीं। तो देखो हम क्या करेंगे, एक नोड बनाते हैं, node equal to new H M node, जो की और वैल्यू आपने पास की थी फिनलैंड कॉमा टेन जो भी था वो, फिर buckets of B I dot add, उसमें ऐड कर दो इस नोड को और अपना साइज प्लस प्लस कर लो, ठीक है। आई होप आपको ये पुट समझ में आया होगा। सोच के देखिए क्या किया, सबसे पहले की के ऊपर हैश फंक्शन चलाया, उसने बता दिया इस बकेट में जाइए, फिर उस बकेट के अंदर जाके ढूंढा लूप लगाकर, नहीं मिला तो इंसर्ट कर दिया, बनाकर इंसर्ट कर दिया, मिल गया तो उसकी वैल्यू चेंज कर दी, इंसर्ट किया तो साइज भी बढ़ा लिया। ठीक है, उम्मीद करता हूँ ये समझ में आया। ठीक है, मैं एक बार के लिए आपके गेट इंडेक्स विद इन बकेट और ये आपको दिखाना नहीं चाहता, मैं सिर्फ वहाँ पर पुट ले जाता हूँ और पुट के साथ मैं चाहता हूँ आप सोचें, थोड़ी देर इसके ऊपर मेडिटेट करें। मैं ये वाला कोड यहाँ से मिटाता हूँ, मैं इस पिक्चर के सामने रखना चाहता हूँ कौन सा कोड, पुट का फुल कोड, ताकि आप सोच पाएँ। ये पुट का फुल कोड मैंने उठाया और यहाँ पर आपके सामने रख दिया। देखिए ज़रा, कोई भी की आती है पहले हैश फंक्शन निकाल लेते हैं। हैश फंक्शन क्या देता है, किस किस बकेट में जाके खोजिएगा। जैसे फिनलैंड के लिए ये वाली बकेट आ गई थी, ये वाली बकेट आ गई हैश फंक्शन की वजह से। फिर गेट इंडेक्स विद इन बकेट के अंदर मैंने ये बकेट इंडेक्स पास किया, की दोबारा पास की, इस बकेट के सारे लोगों के साथ कंपेयर किया, फिनलैंड यहाँ पड़ा नहीं था तो डी आई माइनस वन आ गया। माइनस वन आया तो हमने नोड बनाया और इस बकेट के अंदर फिनलैंड को लास्ट में ऐड कर दिया उसकी वैल्यू के साथ, ठीक है, और साइज बढ़ा दिया। एक छोटा काम और होगा, वो बाद में करेंगे हम। वो छोटा काम क्या है, अगर यहाँ पर हमें अपना लैम्डा कैलकुलेट करना ज़रूरी है, double lambda size by buckets dot length, small N by capital N. अच्छा, इसको ना एक बार डबल में कन्वर्ट कर लीजिएगा साइज, वरना देखिए नाइन बाई फोर टू होता है इंटीजर में, तो उसको डबल में कन्वर्ट करोगे तभी बात बनेगी। Nine by four two point two five आएगा। अगर आपका लैम्डा जो के मैंने मान रखा है वो टू मान रखा है, अगर आपका लैम्डा टू पॉइंट जीरो को क्रॉस कर दे तो रीहैश फंक्शन कॉल कर देना, जिसको बाद में हम कोड करेंगे। अभी रीहैश के बारे में नहीं सोचते ज़्यादा। अभी हम इस पुट से जाकर कंटेन्स की करने की कोशिश करते हैं। बहुत सिंपल है भाई, बहुत सिंपल है। सबसे पहले हैश फंक्शन निकालें कि ये की कौन सी बकेट में होगी, फिर उस बकेट में ढूंढें, अगर मिल गई वो की मिल गई तो रिटर्न ट्रू कर दें, नहीं मिली तो रिटर्न फॉल्स कर दें। बहुत ज़्यादा आसान। अगर ये समझ में आ गया है तो मैं गेट और रिमूव भी आपको समझा सकता हूँ। कंटेन्स की को देखिएगा, कंटेन्स की देखिएगा, ये कंटेन्स की है। पुट होने के बाद कितना आसान है। आपने बोला भाई हमें यूके चेक करना है, हमने सबसे पहले क्या कहा, यूके के लिए हैश फंक्शन कॉल कर दिया, तुरंत हैश फंक्शन बता देगा। जब पुट किया था तब हैश फंक्शन चल के ही तो देखो, सोचो तो यूके इस Hashmap में आया कैसे होगा, पुट के थ्रू ही आया होगा। पुट के टाइम पे हैश फंक्शन चला था, तब बकेट नंबर टू आया था, तभी तो वो बकेट नंबर दो में इंसर्ट हुआ था। तो अभी किसने कंटेन्स की कॉल किया तो मैंने वही वाला हैश फंक्शन कॉल किया यूके के लिए, तो मुझे वही बकेट बताएगा वो। फिर मैं उसी बकेट में लूप लगाऊंगा, यूके तो मिल जाएगा, मिल जाएगा तो डी आई उसका माइनस वन नहीं आएगा, डेटा इंडेक्स उसका आएगा जीरो वन, वन आ जाएगा। वन का मतलब वो मिल गया, मतलब ट्रू। अगर माइनस वन आता है इस बकेट से तो मैं कह रहा था नहीं मिला, फॉल्स। तो कंटेन्स की वाज वेरी सिंपल। कंटेन्स की के बाद मैं कराता हूँ आपको रिमूव, ठीक है, रिमूव। तो रिमूव से पहले गेट कर सकते हैं।
वही काम, पहले बकेट ढूंढिए, बकेट में एलिमेंट ढूंढिए। अगर एलिमेंट मिल गया, अगर एलिमेंट मिल गया तो रिटर्न क्या करना होगा, वो value buckets of B I में गेट करेंगे डी आई वाला नोड। हमारी जो लिस्ट है वो हैश मैप्स की, Hashmap नोड्स की है ना, बकेट्स ऑफ बी आई से एक लिंक लिस्ट मिलती है, वो लिंक लिस्ट किसकी है, एच एम नोड की। तो गेट डी आई करूंगा तो वो नोड मिल जाएगा ना उनको डी आई वाला, और मैं नोड की वैल्यू रिटर्न कर दूंगा। और अगर डी आई नहीं मिला, मतलब मिली नहीं वो, तो रिटर्न नल। ठीक है, अगर ये हो गया आपका तो remove very simple, remove is very simple. Remove के अंदर भी हमें वैल्यू रिटर्न करनी होती है। पहले वही हैश फंक्शन चलाया, तो ये कंटेन्स की, गेट, रिमूव, ये सारे के सारे पुट एक जैसे ही हैं। तो हैश फंक्शन मंगाया, get index within bucket, अगर मिल गया तो मैं गेट नहीं करूंगा इस बार, रिमूव करूंगा भैया, डी आई वाले को रिमूव कर दो, और साइज को भी माइनस माइनस करना याद रखूंगा, नहीं तो रिटर्न नल। ठीक है, size is very simple, size की तो प्रॉपर्टी ही पड़ी है अपने पास, रिटर्न साइज। ठीक है, अभी तक का कोड एक बार देखते हैं जल्दी से। शुरुआत में एच एम नोड बनाया था जिसमें की वैल्यू थी, कंस्ट्रक्टर था नॉर्मल, साइज नाम की प्रॉपर्टी है, एक लिंक लिस्ट है एच एम नोड्स की, लिंक लिस्ट नहीं है, एक नहीं है, उनका एरे है। कंस्ट्रक्टर में क्या किया था, चार साइज का एरे बना लिया था, इनिट बकेट्स कॉल किया तो चार साइज का, ये चार के साथ कॉल किया तो चार साइज का एरे बन गया, सब में लूप लगा के खाली लिंक लिस्ट डाल दी, साइज जीरो है इनिशियली। यहाँ से कहानी स्टार्ट होती है, पुट से मेजर स्टार्ट हुआ, हैश फंक्शन कॉल किया की के लिए, उससे बकेट आ जाएगी, फिर get index within bucket call किया, उससे डी आई आ जाएगा अगर पहले से पड़ा है तो। अगर पहले से पड़ा है मतलब उसका D I non minus one है तो उसे गेट करें, उसकी वैल्यू बदल दें, पहले से नहीं पड़ा तो नया नोड बना के ऐड करें और साइज बढ़ा दें। अभी ये रीहैश लिखना है, लैम्डा कैलकुलेट करें हर इंसर्ट के बाद, अगर लैम्डा 2.0 को क्रॉस कर रहा है तो रीहैश करेंगे, जो देखेंगे अभी। हैश फंक्शन में क्या किया, हैश फंक्शन में अपना कुछ नहीं किया, java ने करके दे रखा है, हैश कोड कॉल किया, होता है सबके पास, लेकिन वो प्लस माइनस बड़ा छोटा आ सकता है तो उसको एब्सोल्यूट लेके मॉडुलस कर दिया, मतलब पॉजिटिव वैल्यू करके कंप्रेस कर दिया ताकि वो हमेशा हमारे बकेट में ही आए। Get index within bucket, index within bucket कि बकेट में कहाँ डलेगा, कि बकेट में कहाँ है, तो हमारी जो बी आई बकेट पास की गई है उस वाली लिंक लिस्ट में लूप लगाया, अगर जिस नोड का की उससे मैच कर गया वो वाला इंडेक्स रिटर्न कर दिया। Get was very simple, hash function call किया, बकेट मिल गई, बकेट के मैंने ढूंढा तो डेटा इंडेक्स मिल गया, अगर डेटा इंडेक्स वैलिड है तो वहां से निकाल के नोड को उसकी वैल्यू दे दे, वरना नल देने। कंटेन्स की में ट्रू फॉल्स, रिमूव में बिल्कुल सिमिलर है, गेट के बजाय रिमूव कर दें, साइज घटा दें और वैल्यू दे दें, वरना नल रिटर्न कर दें। अब की सेट, की सेट में सारी बकेटों की कीज डालनी है हमको, तो देखिएगा ये लूप देखिएगा ध्यान से, for int bucket index equal to zero, I hope कि आप ध्यान से देखेंगे, bucket index less than buckets की लेंथ, ये एरे में लूप लग रहा है, बाहर वाले एरे में, ये एरे में लूप लगा है बेटा, बकेट इंडेक्स के बजाय मैं आई आई भी बोल सकता हूँ, ये बाहर वाला लूप है।
ठीक है, और उसके अंदर फॉर है ना H M node node in buckets of I, ये हर बकेट के नोड्स में लूप लग रहा है। ठीक है, तो सबकी कीज इसमें डाल के दे देंगे। Array list of k key is equal to new array list, keys dot add node dot key, हमें तो की देनी है ना, तो रिटर्न कीज। इस कोड को एक बार देख लीजिएगा, की सेट में हमने क्या ही किया है, कुछ ज़्यादा नहीं किया है, बहुत आसान कोड है, बहुत आसान कोड है। क्या किया हम लोगों ने भाई, ये बाहर वाला लूप ये बकेट्स पे चल रहा है, अंदर वाला लूप बकेट के अंदर चल रहा है। तो पहली बकेट के आई और पी को ऐड किया, फिर सी और एफ को ऐड किया, फिर यू एस यू के एस को ऐड किया, फिर नाइजीरिया के एन को ऐड किया, इन सबको ऐड करके तो बाहर वाला लूप यूँ चल रहा है, अंदर वाला लूप यूँ यूँ चल रहा है, तो इन सबको लूप लगाकर ऐड करके कीज़ को रिटर्न कर दिया। ठीक है, अब रह गया केवल एक फंक्शन जो हमें लिखना है, जो था पुट के लिए ज़रूरी, रीहैश, प्राइवेट वॉइड रीहैश। क्या काम है इनका? इनका काम है लैम्डा को लिमिट में रखना। अब इनका मैथ मैं आपको दोबारा समझाता हूँ, जो आपको बताया भी था मैंने। लेट अस से ये शुरुआत में चार थे, यहाँ पर थे कुछ एलिमेंट्स, दो एलिमेंट्स यहाँ थे, एक एलिमेंट यहाँ था, लेट अस से तीन एलिमेंट्स यहाँ थे, लेट अस से दो एलिमेंट्स यहाँ थे, तो पाँच और तीन आठ, आपका स्मॉल एन एट है, कैपिटल एन फोर है, लैम्डा टू पॉइंट ज़ीरो है, और मैंने बोल रखा है कि lambda must be less than equal to K, और के भी आपका टू पॉइंट ज़ीरो है। तो कुछ नहीं करना, हमने एक इंसर्ट किया, मान लीजिए यहाँ इंसर्ट हो गया, कहीं भी इंसर्ट हो गया, कहीं भी इंसर्ट हो गया, ठीक है, लेटेस्ट से यहाँ इंसर्ट हो गया, ये एक इंसर्ट किया था, पुट हुआ था, पुट की वजह से वो वहाँ इंसर्ट हो गया, बकेट ही आई थी। तो अब स्मॉल एन कितना हो गया, nine, capital N four, lambda two point two five, lambda होना चाहिए किस, लैम्डा ग्रेटर देन के हो गया है, तो तुरंत क्या करें, रीहैश करें। रीहैश करने का मतलब एक नया एरे बनाए, नया बकेट्स का एरे बनाए, कितना बड़ा, आठ साइज का, चार पाँच छः सात आठ, ठीक है। और इन सब के लिए लूप लगा के, ओल्ड एरे पे लूप लगा के, ओल्ड बकेट ओल्ड कंटेंट पे लूप लगा के उनको दोबारा से पुट कॉल कर दें, तो वो दोबारा से रीडिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। और ज़रूरी नहीं है कि ये ए बी सी डी पहले ही चार स्पॉट्स पे जाएं, ये अलग अलग जगह पे जाएंगी। अब क्यों जाएंगी अलग अलग जगह पे, क्योंकि सोच के देखिएगा, बहुत ध्यान से सोच के देखिएगा, ये कहाँ जाती है ये डिपेंड करता है हैश फंक्शन पे, और हैश फंक्शन में हम मॉडलस करते हैं बकेट्स की लेंथ से, समझ रहे हैं आप, हैश फंक्शन में मॉडलस करते हैं बकेट्स की लेंथ से, ठीक है। पहले था बकेट्स की लेंथ चार, अब बकेट्स की लेंथ है आठ। तो एक बार ध्यान से सोच के देखिएगा, लेटेस्ट से ई और एफ साथ रहती थी, लेटेस्ट से ई का हैश कोड था फोर्टी टू और एफ का था फोर्टी सिक्स ई और एफ के हैश कोड, हैश फंक्शन नहीं कह रहा मैं, हैश कोड जो java देती है जिसके ऊपर हम मॉडुलस लेते हैं, तो ई और एफ के ये थे हैश कोड्स। तो मॉडुलस फोर की वजह से ये भी टू आता था, मॉडुलस फोर की वजह से ये भी टू आता था, तो दोनों की दोनों टू एथ बकेट में रहा करती थी। लेकिन अब इसका साइज हो गया एट। अब अगर पुट कॉल करोगे ई और एफ के ऊपर तो अब मॉडुलस होगा एट से, तो ई तो जाएगा सेकंड बकेट में, मगर एफ जाएगा सिक्स्थ बकेट में, ठीक है। तो ऐसा जरूरी नहीं कि जो पहले सात थे वो बाद में भी साथ रहें, वो अब अलग-अलग हो सकते हैं। पहले ई और एफ यहाँ पड़े थे दोनों, इसका हैश कोड 42 था, इसका 46 था, जिसकी वजह से इसकी हैश फंक्शन की वैल्यू जो मॉडुलस होकर आती है वो टू थी, इसकी भी टू थी। हैश कोड दोनों के अभी भी 42 और 46 ही हैं, लेकिन अब साइज एट है तो मॉडुलस करने के बाद हैश कोड और हैश फंक्शन में फर्क समझिए। हैश कोड आपको दिया है java ने, हैश फंक्शन आपका है जिसमें आप क्या करते हो, हैश कोड के बाद मॉडुलस भी लेते हो। तो 42 और 46 वाले पहले साथ थे, अब 42 और 46 वाले अलग-अलग पड़े होंगे, तो ई यहाँ चले जाएगा और आपका एफ हो सकता है यहाँ आ जाए, हो सकता है ऐसा, ठीक है। साथ भी रह सकते हैं, ठीक है ना। कैसे साथ रह सकते हैं, जैसे अगर ई और एफ का 42 और 50 होता हैश कोड, तो भैया मॉडुलस फोर मॉडुलस फोर करोगे तो भी टू टू है, और मॉडुलस एट मॉडुलस एट करोगे तो भैया तो भी टू टू है, ठीक है ना। तो मान लो ई एफ और जी तीन बंदे होते हैं, मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ, ई एफ और जी तीन बंदे हैं, इसका हैश कोड है 42, इसका है 46, इसका है 50। तो चार साइज की अगर ये होती, ये इनके हैश कोड्स हैं, हैश फंक्शन नहीं है, चार साइज की होती तो इनके हैश फंक्शन मतलब इनका बकेट नंबर तीनों का ही मॉडुलस करके आता है, इसका भी टू आता, इसका भी टू आता, इसका भी टू आता, ये सारी यहाँ पर होती, ई भी यहाँ होता, ई के सामने उसकी वैल्यू, एफ भी सामने यहाँ होता, जी भी यहाँ होता, तीनों एक ही बकेट में होती। लेकिन आठ के केस में, आठ के केस में, आठ के केस में भाई जो ई है वो टू में जाएगी, जो एफ है वो सिक्स में जाएगी, और जो जी है वो भी टू में जाएगी। तो ई और जी तो आपके अभी भी साथ रहेंगे, एफ आपका अलग हो जाएगा, ठीक है। तो I hope आपको ये बात समझ में आई। तो मैं रीहैश में क्या करूँगा, ध्यान से देखिएगा, बहुत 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 ध्यान से देखिएगा। मैंने बनाया link list of H M nodes old bucket array. तो जो पुराना जो अपना बकेट्स का एरे था ना चार साइज वाला, वो पकड़ लिया, ठीक है, और बकेट्स को न्यू कर लिया, इनिट बकेट्स कॉल कर लिया, जो ये ऊपर अपना फंक्शन बना हुआ था इनिट बकेट्स, ये बकेट्स के एरे को न्यू कर देगा जितने साइज से हम बोलेंगे। पहले चार से बोलते थे, अब आठ से बोलेंगे तो आठ से न्यू कर देगा। तो मैंने इनिट बकेट्स कॉल कर लिया।
इनिट बकेट्स को मैंने क्या पास किया, ओल्ड जो इसका साइज था उससे दुगना, चार था पहले, अब आठ पास कर दिया, ठीक है। तो इनिट बकेट्स कॉल करने से ये आठ साइज का बकेट्स का एरे बन गया और सब में खाली लिंक लिस्टें डल गई, खाली लिंक लिस्टें। इनिट बकेट्स करके मैंने साइज को भी जीरो कर दिया, ठीक है। साइज को क्यों जीरो किया बताता हूँ। अब मैं दोबारा से लूप लगाऊंगा, for int i equal to zero, i less than old bucket array dot length, old bucket array में लूप लगाया। फॉर एच एम नोड, ये पहले ऐसा एरे ऐसे लूप लगा, हर बकेट के पास जाएंगे, हर एक के old bucket array of I के नोड्स को निकालेंगे और हर एक के लिए पुट कॉल कर देंगे। कैसे, नोड डॉट की और नोड डॉट वैल्यू से। ये कॉल करने से, ये वाला पुट कॉल करने से ये नए वाले बकेट्स में जाके बस जाएंगे। देखो दोबारा से बात करते हैं। O B A, O B A old buckets, ये बकेट्स का जो ओरिजिनल कंटेंट था वो सारे के सारा आपने ओ बी ए में उठा लिया, बकेट्स को न्यू कर दिया, बकेट्स को न्यू कर दिया मतलब वो आठ साइज की नहीं बन गई, साइज जीरो हो गया। पुराने वाले में लूप लगाई, पुट कॉल कर दिया, पुरान पुट कॉल करोगे तो वो नए वाले में बार बार पुट कॉल होगा और ये नए वाले में बस जाएंगे सारे के सारे, सारा कंटेंट आपका नए वाले में मूव हो जाएगा। उसके बाद ओल्ड बकेट आएगा, हमें कुछ करना भी नहीं, ठीक है। तो तुम कहोगे कि अगर सर दोबारा पुट करें दोबारा रीहैश हो गया तो नहीं होगा, क्योंकि हमने ट्वाइस द साइज लिया है, ट्वाइस द साइज लिया है, उससे एन बाय एन नहीं रहा है, वो N by two N types हो गया है, जिसकी वजह से वो थ्रेशोल्ड से नीचे आ गया है, तो दोबारा रीहैश कॉल नहीं होने लगा, अभी इमीडिएटली तो नहीं होगा, ठीक है। तो I hope this is it. एक बार इसे रन करके देखते हैं, कहीं छोटी मोटी गलती है। अच्छा, यहाँ पर एक थ्रोज एक्सेप्शन रखना पड़ेगा। So this seems to work. मैं सबमिट करता हूँ। So this seems to work all the way, ठीक है। लाइए एक बार इसको अब ऊपर से नीचे देखें। तो पहले सारे फंक्शनों के रंग रूप देखते हैं, फिर एक एक के बारे में दोबारा से बात करेंगे। तो मैं गेट कंटेंट्स की और रिमूव को एक साथ दिखाना चाहता हूँ, पुट पर अलग से बात करना चाहते हैं, ठीक है। डिस्प्ले से हमें मतलब ही नहीं है, डिस्प्ले तो यूसेज के लिए। तो सबसे पहले आसान वाले देख लेते हैं। भाई एच एम नोड के अंदर के और वैल्यू, की और वैल्यू पड़ा है, ये जेनरिक्स की सपोर्ट के लिए होता है, कोई भी इसमें आ सके। साइज आपका स्मॉल एन है। ये बकेट्स एरे है, लिंक लिस्टों का एरे। लिंक लिस्ट किस चीज़ की, एच एम नोड की, उनका एरे है बकेट्स, उसमें बहुत सारे नोड्स होंगे। Hashmap में हम इनिट बकेट्स कॉल करते हैं, मतलब चार साइज़ की बकेट बना ली हमने, चार बकेट्स बना ली और हर एक को न्यू कर लिया, साइज जीरो रखा है इनिशियली, ठीक है। अब आसान फंक्शनों में एक बार साइज़ को ख़त्म कर देते हैं, सिर्फ साइज़ रिटर्न कर रखा है। अब हम बात करते हैं गेट की ही बात कर लेते हैं। आपको की मिली, आप हैश फंक्शन कॉल करें, ये की बता देगी ये किस बकेट में मिलेगा, उसी बकेट में मिलेगा, उसके अलावा कहीं नहीं मिलेगा। अभी हैश फंक्शन डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। फिर हमने गेट इंडेक्स विद इन बकेट, उसी बकेट में से मंगाया, भाई इसी बकेट में जाके इस की को ढूंढो, ये उस बकेट के अंदर ढूंढ के दे देगा आपको। अगर चीज़ नहीं मिली तो डी आई माइनस वन आएगा, नल रिटर्न कर दो। मिल गई तो वो वाला नोड निकालें और उसकी वैल्यू दे दें। कंटेन्स की इज़ वेरी सिमिलर, सब कुछ सिमिलर, मिल गई तो ट्रू वरना false. Remove is also very similar, मिल गई तो रिमूव करके साइज घटा के रिटर्न करें वरना नल। अब आपको देखना चाहिए हैश फंक्शन और get index within bucket. Hash function क्या करता है, वो java के हैश कोड पर रिलाई करता है, वो की का हैश कोड मंगाता है, वो पॉजिटिव नेगेटिव बड़ा छोटा कैसे भी आ सकता है, लेकिन हमें तो बकेट्स के अंदर ही चाहिए, बकेट इंडेक्स चाहिए, तो हम उसका एब्सोल्यूट लेके मॉडलस कर लेते हैं। हैश कोड की डिटेलिंग मैं आपको बता ही नहीं रहा कि उसके अंदर क्या होता है, कैसे java देती है, उस सबको हम इग्नोर कर रहे हैं। ज़रूरी इन्फॉर्मेशन लेकिन उसको इग्नोर कर रहे हैं अभी के लिए। Get index within bucket, bucket के अंदर कहाँ पड़ा है, तो अपनी बकेट उठाते हैं, सबके नोड्स के साथ अपनी की को कंपेयर करते हैं, अगर मिल जाती है तो वो डी आई रिटर्न कर देते हैं, वरना माइनस वन रिटर्न कर देते हैं। तो ये हो गया। तो अब मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको गेट कंटेन्स की और रिमूव समझ में आते हैं। एक बार की सेट को और ख़त्म कर लेते हैं। सारी बकेट्स में लूप लगाया, सारी बकेट के एक एक नोड को उठाया, कीज उनकी की को ऐड किया और रिटर्न कर दिया। ठीक है, अब रहा पुट, ये रहा पुट। पुट के अंदर सबसे पहले हैश फंक्शन चलाएं, ये बताएगा किस बकेट में होना चाहिए, अगर हुआ तो, नहीं हुआ तो वहाँ ऐड कर देना। फिर उस बकेट में ढूंढा, मिल गया तो D I non minus one आएगा, नहीं मिला तो माइनस वन आएगा। अगर माइनस वन आया तो नोड बना के उस बकेट में इसको ऐड कर दिया, साइज बढ़ा दिया। मिल गया तो उसको गेट करके उसकी वैल्यू चेंज कर दी। लैम्डा कैलकुलेट किया, लैम्डा 2.0 से बड़ा है तो रीहैशिंग कॉल कर दी। रीहैशिंग में क्या करते हैं, पुराना सारा कंटेंट पकड़ लिया ओल्ड एरे के अंदर, इनिट बकेट्स कॉल किया, इससे आपका ये जो बकेट्स वाला एरे है ये नया बन जाएगा आठ साइज का और खाली लिंक लिस्टों के साथ, साइज जीरो कर दिया। ओल्ड एरे में लूप लगा के ओल्ड एरे से नोड निकाल निकाल के उस पर पुट कॉल कर दिया, तो ओल्ड एरे से कंटेंट उठ उठ के नए वाले एरे में चला जाएगा। नए एरे में ये हो सकता है सेम बकेट में जाए, हो सकता है अलग बकेट में जाए, डिपेंडिंग अपॉन कि उसका हैश कोड कैसा है। ठीक है, तो ये इसका थ्योरी है ले देकर। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये बात अच्छे से समझ में आई होगी ये कैसे एवरेज केस में, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वर्स्ट केस में आपको ये कांस्टेंट कम्प्लेक्सिटी देता है, ऐसा भी हो सकता है कि सारे के सारे एक ही बकेट में जाके डल जाए। अगर सारे के सारे एक ही बकेट में जाके डल गए तो lambda is equal to average, average complexity आपकी इसकी आ, जो होती है वो कांस्टेंट होती है, क्योंकि लैम्डा को हम हमेशा less than equal to K रखते हैं। पर अगर गलती से सारे के सारे एक ही बकेट में बंदे जाके डलने लग जाएं, समहाउ सबका हैश फंक्शन सेम आ जाए और सारे एक ही बकेट में डल जाएं, तो आपकी कम्प्लेक्सिटी ओ एन ही हो जाएगी। तो आपको ये एवरेज कम्प्लेक्सिटी का प्रॉमिस देता है कि एवरेज केस में आपको कांस्टेंट टाइम में चल जाएगा। वर्स्ट केस में ऑफकोर्स आपके hash maps as bad as link list चल सकते हैं, ओ एन कम्प्लेक्सिटी में चल सकते हैं। ठीक है, चलिए जी, अब आप इसको कोड करिएगा। ये मैंने क्वेश्चन वीडियो में ही सब समझा दिया है, सोल्यूशन वीडियो में भी यही सब पढ़ा होगा। इसको देखकर सब समझने के बाद आप इसे कोड करेंगे, सबमिट हो जाता है। तो फिर इसको दो तीन बार इस पर विचार कीजिएगा, एक एक स्टेप पे खोल कर।
मिलते हैं अगले क्वेश्चन में। Thank you very much.